यूपी पीसीएस 2016 का रिजल्ट आ चुका है और हमारे साथ लखीमपुर खीरी जिले में तैनात रही नायब तहसीलदार जो कि अब सीओ बन गई हैं, हर्षिता तिवारी हैं। हर्षिता जी, कैसे तैयारी की आपने और कितना खुश हैं, आपका सीओ के लिए अब चयन हो गया है?
सर, सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद। और मैंने जो तैयारी की है वो कंटिन्यूसली तैयारी की है। बाकी मेरे गुरुजनों, मेरे परिवार, ईश्वर का आशीर्वाद और ऑफिस स्टाफ का बहुत सपोर्ट रहा है। स्पेशली एसडीएम सर, उन्होंने बहुत सहयोग किया है। डीएम सर, उन्होंने हमेशा इंकरेज किया है कि बेटा तुम पढ़ो, जब भी ज़रूरत हो तो उन्होंने हेल्प की है। और बाकी मैंने ऑफिस पे अपना पूरा ध्यान दिया है। मैं काम पे आने के बाद यहाँ पे जो घर का टाइम होता था तो मैं सोती कम थी, बाकी के काम कम हो पाते थे, लेकिन मैंने अपनी पढ़ाई कंटिन्यूसली रखी है, तो उसी का आज आप सबके सामने परिणाम है। मैं दिल से बहुत बहुत खुश हूँ और सभी का, मेरे परिवार का, मेरे इन-लॉज का बहुत सपोर्ट रहा है।
राजस्व की नौकरी और अब पुलिस की नौकरी, तो चैलेंजिंग लग रहा है कुछ?
जी बिल्कुल, डायनेमिक जॉब है और बहुत ही चैलेंजिंग रहा है और मैं बहुत खुश हूँ कि मेरा इस पद पे चयन हुआ है। मुझे समाज के लिए कुछ करने का एक नया, मैं नए तरीके से समाज को लीड कर सकती हूँ। एक वुमेन एम्पावरमेंट का मैं उदाहरण पेश कर सकती हूँ। मुझे देख के लोग लड़कियों को पढ़ाना शुरू करेंगे और बोझ नहीं समझेंगे।
क्या लगता है ये अब आपका आखिरी पड़ाव होगा कि अभी और तैयारी चल रही है?
नहीं, ये मेरी शुरुआत है, अभी तो मैंने शुरू किया है पढ़ना। इसके बाद मेरा यूपी पीसीएस में एसडीएम बस एक रहेगा और फिर मेरा आईएएस के लिए मेन रहेगा टारगेट कि अब मुझे आईएएस क्रैक करना है।
तो अभी हर्षिता जी हैं, उनका कहना है कि अभी उनका लक्ष्य जो है वो पूरा नहीं हुआ है और आगे भी वो आईएएस के लिए अभी अटेम्प्ट करती रहेंगी। एक और हमारे साथ हैं, ये लेखपाल थे यहीं सदर तहसील में और अब इनका नायब तहसीलदार पद पर चयन हो गया है। कितनी तैयारी की आप लोगों ने? लेखपाल का फील्ड वर्क होता है, कैसे?
पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद और मैं इस सफलता का श्रेय अपने परिवार को, अपने माता पिता को, अपने मित्रों को और तहसील के समस्त अधिकारियों को और तहसील के बाकी लेखपालों को मैं देना चाहता हूं।
एक छोटे से गांव से आप निकले हो और छोटे से गांव से, किसान परिवार से, इस तरीके से जो लड़के होते हैं किस कितनी मेहनत करनी पड़ती है। सरकारी नौकरी का टोटा होता जा रहा है और पीसीएस जैसी जो एक सम्मानित पद है, आपको लगता है कि चैलेंजिंग होता है कहीं?
नहीं, बिल्कुल सर, ग्रामीण पृष्ठभूमि के होने के नाते कुछ कठिनाइयाँ अवश्य आती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम कुछ कर नहीं सकते हैं। और अगर हम अच्छे इरादों से, अच्छी मेहनत से आगे बढ़ना चाहें तो बढ़ सकते हैं, इसमें कोई दोहरा नहीं है। और ये मेरे लिए बेहतर होगा कि मैं लोगों के लिए नज़ीर के तौर पर काम करूंगा और इससे यहाँ लखीमपुर खीरी जैसे ग्रामीण और पिछड़े इलाके की लोग आगे बढ़ने को लोग सोचेंगे।
लेखपाल होते हुए भी आपने कितने घंटे पढ़ाई की?
सर, लेखपाल का जॉब प्रोफाइल ऐसा है कि 24 घंटे की नौकरी है, तो लेकिन अगर आप बेहतर कार्य कर रहे हैं, एक्टिव रह रहे हैं, तो अपने कार्य करने के दौरान कार्य करते भी रहिएगा और शाम को या जो अपना टाइम होता है तो उसी में आप तैयारी भी कर सकते हैं। तो दोनों चैलेंजिंग था, लेकिन करना था तो करना है, बस ये मतलब।
तो ये है कि करना था तो करना है और दोनों ही हर्षिता तिवारी हैं और ये हैं, दोनों ही लोगों का चयन हो गया है। ईटीवी की तरफ से भी इन दोनों को बहुत बहुत बधाई। लखीमपुर खीरी से प्रशांत पांडे, etv bharat के लिए।